नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Online tyari adda पर। हम लेकर आए हैं आपके लिए 50 सामान्य ज्ञान के महत्वपूर्ण सवाल जवाब। पार्ट फर्स्ट है, सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। स्टार्ट करते हैं। इंदिरा पॉइंट को किस दूसरे नाम से भी जाना जाता है? यह जाना जाता है पिगमिलियन पॉइंट। नेक्स्ट है, भारत का क्षेत्रफल विश्व के क्षेत्रफल का कितना है? दो पॉइंट बयालीस प्रतिशत है विश्व के कुल क्षेत्रफल का भारत का क्षेत्रफल। नेक्स्ट है, भारत की स्थल सीमा से कौन से देश लगे हैं? यानी भारत की स्थल सीमा है उससे कौन से देश लगे हैं? तो ये लगे हैं बांग्लादेश, चीन, पाकिस्तान, नेपाल, बर्मा और भूटान। और भारत की जल सीमा से किन देशों की सीमा मिलती है? ऊपर थल सीमा है, नीचे जल सीमा है। तो जल सीमा से किन किन देशों की मिलती हैं? मालदीव, श्रीलंका, बांग्लादेश और म्यांमार। नेक्स्ट है, जम्मू कश्मीर का वह हिस्सा जो चीन के अधिकार में है क्या कहलाता है? दोस्तों जम्मू कश्मीर का वह हिस्सा जो चीन के अधिकार में है क्या कहलाता है? यह कहलाता है अक्साई चीन। क्या कहलाता है? अक्साई चीन। भारत में शीत मरुस्थल कौन सा है? लद्दाख। यह एक केंद्र शासित प्रदेश है। कौन सा कण सबसे अधिक अस्थायी है? कौन सा कण सबसे अधिक अस्थायी है? तो यह है न्यूट्रॉन। पृथ्वी का पलायन वेग क्या है? पृथ्वी का पलायन वेग 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड पलायन वेग है पृथ्वी का। पृथ्वी पर वायुमंडलीय दाब का क्या कारण है? तो यह कारण है गुरुत्वाकर्षण। यानी वायुमंडलीय दाब किसके कारण होता है? गुरुत्वाकर्षण के कारण। नेक्स्ट है, दाब बढ़ाने पर जल का क्वथनांक, यानी दाब बढ़ाने पर जल का क्वथनांक बढ़ जाता है। इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसकी इकाई है? जो इलेक्ट्रॉन वोल्ट है यह किसकी इकाई है? यह ऊर्जा की इकाई है। ऊष्मा का सर्वोत्तम चालक है। ऊष्मा का सर्वोत्तम चालक क्या है? तो यह पारा। ऊष्मा का सर्वोत्तम चालक पारा है। नेक्स्ट है, वायुमंडल की आर्द्रता मापने वाला यंत्र है। यानी वायुमंडल की आर्द्रता मापने वाला यंत्र है हाइग्रोमीटर। क्या है? हाइग्रोमीटर।
नेक्स्ट है, घड़ी में चाबी देना उदाहरण है। घड़ी में चाबी देना उदाहरण है स्थितिज ऊर्जा का। किसका है? स्थितिज ऊर्जा का। समुद्र में तैरना नदी की अपेक्षा आसान है क्योंकि, यानी समुद्र में तैरना नदी की अपेक्षा आसान है क्यों है? समुद्र के अंदर तो बड़ी बड़ी लहरें भी आती हैं, फिर भी नदी की अपेक्षा समुद्र में तैरना क्यों आसान है? समुद्र में पानी का घनत्व नदी के पानी से अधिक होता है, इसलिए समुद्र में तैरना आसान है। नाभिकीय रिएक्टरों की मूल प्रक्रिया क्या है? जो नाभिकीय रिएक्टर हैं उनकी मूल प्रक्रिया क्या है? विखंडन। क्या है? विखंडन। परमाणु रिएक्टर आधारित है। जो परमाणु रिएक्टर किस पर आधारित है? तो यह नाभिकीय विखंडन पर। किस पर है? नाभिकीय विखंडन पर। प्रतिध्वनि का क्या कारण है? यानी जो प्रतिध्वनि है उसका क्या कारण है? इसका कारण है ध्वनि का परावर्तन। क्या है? ध्वनि का परावर्तन। चौमासा कौन सी फसल कहलाती है? दोस्तों चौमासा कौन सी फसल कहलाती है? जायद की फसल चौमासा कहलाती है। राजीव गांधी का समाधि स्थल किस नाम से जाना जाता है? राजीव गांधी का समाधि स्थल किस नाम से जाना जाता है? यह जाना जाता है वीरभूमि। किस नाम से जाना जाता है? वीरभूमि के नाम से जाना जाता है। संविधान लागू होने के समय राज्य सूची में कितने विषय शामिल थे? जब संविधान लागू हुआ था उस समय राज्य सूची में कितने विषय शामिल थे? उस समय थे डबल सिक्स। कितने? छियासठ। नेक्स्ट है, तंबाकू का पौधा किनके द्वारा भारत लाया गया? जो तंबाकू एक धूम्रपान है, इसका पौधा किनके द्वारा लाया गया? पुर्तगालियों द्वारा लाया गया था। दुर्गापुर केसर क्या है? यानी दुर्गापुर केसर क्या है? तो तरबूज की उन्नत किस्म है दुर्गापुर केसर। सोलंकी वंश गुजरात का चालुक्य वंश का संस्थापक कौन था? यानी सोलंकी वंश का संस्थापक कौन था? मलराज प्रथम। कौन था? मनराज प्रथम। नेक्स्ट है, रेड इंडियन कहाँ के निवासी थे? जो रेड इंडियन है वह कहाँ के निवासी थे? वह अमेरिका के। कहाँ के थे? अमेरिका के। राजस्थान में सर्वाधिक औद्योगिक इकाई किस जिले में स्थापित है? राजस्थान में सर्वाधिक औद्योगिक इकाइयाँ किस जिले में स्थित हैं? यह है जयपुर में, जो राजस्थान की राजधानी है। झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? झंडा समिति के अध्यक्ष थे जे बी कृपलानी। कौन थे? जे बी कृपलानी। जो हमारा झंडा है तिरंगा, इसके अंदर तीन रंग होते हैं और जो इसमें सर्कल होता है उसमें सर्कल चौबीस तिलियाँ होती हैं।
नेक्स्ट है, राष्ट्रीय रोजगार गारंटी कार्यक्रम कब शुरू हुआ? यानी जो राष्ट्रीय रोजगार गारंटी कार्यक्रम कब शुरू हुआ, इसका बाद में जाकर महात्मा गांधी नरेगा कार्यक्रम शुरू किया गया था। तो कब हुआ था? यह है 2006 में। दोस्तों आपको इसी क्वेश्चन से रिलेटेड एक क्वेश्चन करना है नीचे कमेंट में कि राष्ट्रीय रोजगार गारंटी कार्यक्रम शुरू हुआ था 2006 में और इसका महात्मा गांधी रोजगार गारंटी अधिनियम कब किया गया, यह आपको नीचे कमेंट करना है। नेक्स्ट है, अभ्रक के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? अभ्रक तो स्थान है प्रथम, यानी भारत का विश्व में प्रथम स्थान है अभ्रक उत्पादन में। नेक्स्ट है, राजस्थान में सोना कहाँ पर पाया जाता है? राजस्थान में सोना कहाँ पर पाया जाता है? यह पाया जाता है बांसवाड़ा व डूंगरपुर में। सबसे कम समय तक एक कार्यकाल में प्रधानमंत्री, यानी सबसे कम समय तक एक कार्यकाल में प्रधानमंत्री रहे कौन रहे? यह रहे थे डॉक्टर अटल बिहारी वाजपेयी। कौन रहे थे? अटल बिहारी वाजपेयी तेरह दिन तक रहे थे, इनका निधन हो गया है। नेक्स्ट है, भारत को तलवार के बल पर विजित किया गया है और तलवार के बल ही इसकी रक्षा की जाएगी, यह कथन है। दोस्तों भारत को तलवार के बल पर विजय किया गया है और तलवार के बल पर ही इसकी रक्षा की जाएगी, यह कथन किसका है? तो यह कथन है लॉर्ड एलिंगन का। किसका है? लॉर्ड एलिंगन का। नेक्स्ट है, महाप्रयाण घाट किसका समाधि स्थल है? यानी महाप्रयाण घाट किसका समाधि स्थल है? तो यह है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का। नेक्स्ट है, राज्यसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? राज्यसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? यह हो सकती है 250। खिलजी वंश की स्थापना किसने की थी? खिलजी वंश की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? यह की गई थी जलालुद्दीन खिलजी। किसके द्वारा? जलालुद्दीन खिलजी के द्वारा। नेक्स्ट है, महात्मा गांधी को अधनंगा फकीर किसने कहा था? अधनंगा फकीर चर्चिल। किसने कहा था? चर्चिल। नेक्स्ट है, bhart ka bhugol नामक पुस्तक किसने लिखी? टॉमली ने। किसके द्वारा लिखी गई थी? टॉमली के द्वारा लिखी गई थी। नेक्स्ट है, अखबारी कागज बनाने का सरकारी कारखाना कहाँ पर है? नेपानगर, मध्य प्रदेश में। भारत का कौन सा शासक था जिसने बगदाद के खलीफा से सुल्तान पद की वैधानिक स्वीकृति प्राप्त की? इल्तुतमिश। कौन था? इल्तुतमिश।
सांची के स्तूप का निर्माण किसने करवाया था? सांची के स्तूप का निर्माण किसने करवाया था? यह करवाया था अशोक ने। और दोस्तों आपको नीचे कमेंट करना है कि सांची का स्तूप है वह कितने रुपए की मुद्रा पर है, यानी भारतीय रुपए पर कितने रुपए के नोट पर सांची का स्तूप है। दारोगा जी किस फल की विकसित प्रजाति है? दारोगा जी किस फल की विकसित प्रजाति है? यह है सेब फल। किसकी है? सेब फल की। पौधों का सबसे महत्वपूर्ण अंग कौन सा है? पौधों का सबसे महत्वपूर्ण अंग कौन सा है? यह है पुष्प है। डोनाल्ड ब्रेडमैन किस खेल के खिलाड़ी थे? यह थे क्रिकेट के खिलाड़ी थे। बेरिंग जल डमरू मध्य किन दो देशों के मध्य है? यह अमेरिका और रूस के मध्य है। कारगिल विजय दिवस कब मनाया जाता है? यह दिवस 26 जुलाई को मनाया जाता है। दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय।